Australian Open tennis 2023। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग इस वीडियो में यही बात करेंगे कि जो है ग्रैंड स्लेम में आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, तो इसी के बारे में पूरी जानकारी को देखेंगे तो क्या है और इसमें कौन-कौन विजेता हुए हैं, कौन-कौन उपविजेता हुए हैं, सारी चीज़ों को एक एक करके देखते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं Australian Open Tennis 2023 को। स्टार खिलाड़ी नोवाक जोकोविच और साबलेंका ने अपने कैटेगरी में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का खिताब जीत लिया है। तो दोस्तों यहाँ पे है नोवाक जोकोविच और साबलेंका जो है अपने अपने कैटेगरी में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का खिताब जो है जीत लिया है। यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखेंगे जो है कि ग्रैंड स्लैम होता है उसमें से जो सबसे पहला ग्रैंड स्लैम होता है साल का वह होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। तो यही शुरुआत होता है साल का। तो यहाँ पर जो है नोवाक जोकोविच और साबलेंका ने अपना जो है खिताब को यानी कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 के खिताब को जीत लिया है। तो यहाँ पर चलिए एक एक करके बात करते हैं। तो यहाँ पर है कहाँ से कहाँ खेला गया, तो यह मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में खेला गया और कब से कब तक खेला गया, तो यह खेला गया 8 जनवरी से लेकर के 29 जनवरी तक। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। जो है ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है मेलबर्न, तो वहीं पर यह खेला गया और यह 8 जनवरी से लेकर के 29 जनवरी तक खेला गया। अब बात करते हैं कि यहाँ पे मेन सिंगल्स में जीत जीता कौन है, तो मेन सिंगल्स में जीते हैं यानी कि विनर है नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं और इन्होंने जो है स्टेफानोस सित्सिपास यानी कि ग्रीस के खिलाड़ी को है हराया है। यानी कि हम कह सकते हैं यहाँ पर कि विनर जो है वह नोवाक जोकोविच हैं और रनर अप जो है स्टेफानोस सित्सिपास हैं जो कि ग्रीस के खिलाड़ी हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखना है और यहीं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना होती है, यानी कि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। मेन सिंगल्स और वोमेन्स सिंगल्स ये दोनों से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का जो है मेन सिंगल्स के जो विनर है यानी कि विजेता जो है वह है नोवाक जोकोविच। अब आगे बात करते हैं वोमेन सिंगल्स की बात करते हैं। वोमेन सिंगल्स में विनर जो है वह है आर्याना साबालेंका जो कि बेलारूस के खिलाड़ी हैं और रनर अप जो बने हैं वह है एलेना रायबिकाना, तो वह है कजाकिस्तान के खिलाड़ी। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे जो कि है वोमेन सिंगल्स की विनर है विजेता है वह है आर्याना साबालेंका बेलारूस की और रनर अप जो है एलेना रायबाकिना जो कि कजाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये मेन सिंगल्स वाले और वोमेन सिंगल्स वाले, ये तो आप लोगों को ध्यान रखना ही रखना है। अब देखते हैं हम लोग मेंस डबल में कौन-कौन जीते हैं। तो यहाँ पे विनर हैं जेसन कुबलर ऑस्ट्रेलिया और रिंकी हिजिकाता ऑस्ट्रेलिया, ये दोनों जो खिलाड़ी हैं वे लोग विनर बने हैं और इन्होंने जो है किसकी जोड़ी को हराया है, तो इन्होंने जो हराया है वह एच नाइस फ्रांस और जे जेलेंस्की पोलैंड। तो ये जो है फ्रांस और पोलैंड के खिलाड़ी हैं, ये दोनों उपविजेता बने हैं और विजेता जो बने हुआ है जेसन कुबलर और रिंकी हिजिकाता जो कि ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ी हैं। तो इन्होंने ही मेंस डबल में हराया है। यहाँ पे आप लोग जानेंगे ये जो है पांच कैटेगरी में खेला जाता है, men's singles, women's singles, men's double, women's double और मिक्स्ड डबल्स, यहाँ से खेले जाते हैं। तो यहाँ पे मेंस डबल्स में जो है ऑस्ट्रेलिया के दोनों खिलाड़ी जो हैं उन्होंने यह जीत लिया है। अब बात करते हैं वोमेन्स डबल में, वोमेंस डबल्स में है विनर बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा, दोनों जो है चेक रिपब्लिक के खिलाड़ी हैं। ये दोनों बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा, ये दोनों हैं जो सुको ओयामा और एना शिबाहारा, यानी दोनों जो जापान खिलाड़ी हैं, इन दोनों को इन्होंने हराया है, यानी वोमेन्स डबल की बात करते हैं तब। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि बारबारा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा जो दोनों जो है चेक रिपब्लिक खिलाड़ी हैं, इन्होंने ही ये जापान के खिलाड़ियों को हरा करके ये ऑस्ट्रेलियन ओपन को जीत लिया है। अब बात करते हैं मिक्स्ड डबल्स की बात करते हैं, यानी कि इसमें एक मेन होता है और एक वोमेन, एक साइड से और दूसरी साइड से भी मेंस प्लस वोमेन्स, इन दोनों के बीच में ये जो खेल होता है मिक्स्ड डबल। तो यहाँ पर जो है विनर जो बना है वह है एल स्टेफानी और आर मेटोस, ये दोनों ब्राज़ील के खिलाड़ी हैं और इन्होंने भारत की जो खिलाड़ी हैं आर बोपन्ना और सानिया मिर्जा, इन दोनों को हरा करके ये मिक्स्ड डबल्स का खिताब जीत लिया है। ये मिक्स्ड डबल्स में भारत की जो है रोहन बोपन्ना और सानिया मिर्जा ब्राज़ील की एल स्टेफानी और आर मेटोस की जोड़ी से हार गई है और ये रनर अप बने हैं, यानी कि उप विजेता बन गई हैं। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और ये जो है दोनों नामों को इसलिए भी याद रखना है क्योंकि ये दोनों जो है भारत के खिलाड़ी हैं और इसमें जो सानिया मिर्जा है वह इसके बाद में यहाँ से संन्यास ले लेंगे, यानी कि इसके बाद और वो टेनिस नहीं खेलेंगे, तो इसलिए ये भी ध्यान रखना है आप लोगों को। तो सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना जो है मिक्स्ड डबल्स में रनर अप यानी कि उपविजेता बने हैं। अब इसमें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात कर लेते हैं। तो यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वह है कि नोवाक जोकोविच का यह कुल बाईसवां ग्रैंड स्लैम खिताब है और दसवां ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टाइटल है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि ये जो है कुल मिलाकर के बाईसवां ग्रैंड स्लेम नोवाक जोकोविच का है। ये ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 को जीतने के बाद, और सिर्फ और सिर्फ केवल ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करते हैं तो ये इनका टेंथ यानी कि दसवां ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब है, टाइटल है नोवाक जोकोविच का। तो ये आप लोग अच्छे तरीके से ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों यही थी जानकारी ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में। तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वह है नोवाक जोकोविच का, और वोमेन्स में जो है वह है आर्या साबलेंका जो बेलारूस की है। तो ये दोनों नाम जो है याद रखना है, यही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और एग्जामों में क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं। तो आप लोग सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से याद रखेंगे। और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का जो है ये साल का पहला ग्रैंड स्लैम होता है, इसके बाद में आपका विम्बलडन होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन भी होता है। तो सारी चीज़ों को आप लोगों को ध्यान में रखनी है।